Hey guys, welcome back to the channel. मैं श्योर हूं कि हम सब हार्ट ब्रोकन हो जाते हैं जब हम इन यंगस्टर्स के बारे में सुनते हैं जिनकी उम्र 50 साल से भी कम है, ज्यादातर 40 साल से कम होती है, जिनकी प्रीमैच्योर हार्ट डिजीज से डेथ हो जाती है। जब हमने राज कौशल, पुनीत राजकुमार और सिद्धार्थ शुक्ला के बारे में सुना, पर सच्चाई यह है कि डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक हार्ट डिजीज दुनिया भर में नंबर वन किलर है और ये दुनिया भर में सालाना 17.9 मिलियन डेथ्स को अकाउंट कराता है। हमारे यहाँ सिर्फ इंडिया में ही तकरीबन साढ़े सत्रह लाख डेथ होती हैं। एंड रिमेंबर कि इंडिया में ऑल कॉज मॉर्टेलिटी की कोई रिपोर्ट नहीं है। तो हार्ट डिजीज के रिस्क फैक्टर्स क्या हैं, इसके Symptoms क्या हैं, इन्हें ट्रीट कैसे करते हैं और आप इन्हें कैसे अवॉइड करोगे। Hi guys, I am Dr Nene, a US trained cardiac thoracic vascular surgeon and a general surgeon. एक Healthcare Innovator और एक हेल्थ केयर Tech Innovator होने के नाते मैं आप सबको आज तक की सबसे बेस्ट हेल्थ के साथ एम्पावर करना चाहता हूं। इस चैनल पर हमारी तरफ से आप सबके लिए एविडेंस बेस्ड मेडिसिन शेयर करेंगे हमारे हेल्थ केयर की ट्रेनिंग और एक्सपीरियंस के थ्रू। हमारा गोल यह है कि आपको हेल्प करें आपकी अपनी हेल्थ के बारे में इन्फॉर्म्ड डिसीजंस लेने के लिए, साथ ही साथ आपके लव्ड वंस की हेल्थ के लिए भी। इसलिए बिना हेजिटेट किए हमें कॉन्टैक्ट कीजिए। तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है, हार्ट डिजीज पूरी तरह से डिमांड और सप्लाई पर डिपेंड होता है और हार्ट के आउटसाइड पर जो ये आर्टरीज होती हैं जो हार्ट मसल तक ब्लड पंप करती हैं, हार्ट मसल्स तीन अलग चीजें हैं जो जब कंस्ट्रक्टेड हों तब वो दो अपर चैम्बर से लंग्स और बॉडी तक ब्लड पंप करती हैं। और ये एक इलेक्ट्रिकल कंडक्शन सिस्टम भी है and it's arterial venous system जो बाकी सारी चीजों को पावर अप करती है। और हार्ट डिजीज में क्या होता है कि आपको ब्लॉकेजेस होते हैं मेन आर्टरीज में जो आपके हार्ट को फीड कराते हैं, या फिर स्मॉलर आर्टरीज में जो आपके हार्ट को फीड करती हैं, और जब वो ब्लॉकअप हो जाती हैं और उनमें इनफ फ्लो नहीं होता और मांसपेशियां पतली हो जाती हैं और उनमें ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, तब इसका रिजल्ट होता है हार्ट अटैक। तो चलो किसी ऐसे आदमी के साथ शुरू करते हैं जिसने हार्ट डिजीज के रिस्क फैक्टर्स देख रहे हों। ये फेयरली क्लियर है, इनमें से कुछ बाकियों से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे हमारे कोई ऐसे फर्स्ट डिग्री रिलेटिव हों जिन्हें हार्ट डिसीज है, तो आपको हार्ट डिजीज होने का रिस्क बेसलाइन से 4 टू 10 फोल्ड्स हायर हो जाता है। सिमिलरली अगर आपको कभी फर्स्ट अटैक आ चुका है तो आपको सेकंड हार्ट अटैक आने का रिस्क सब्सटैंशियली बढ़ जाता है। और इस टाइप के पेशेंट्स में हम बात करेंगे प्राइमरी Prevention के बारे में, डिफरेंट मीन्स और तरीकों के थ्रू। हमारे जिन रिस्क फैक्टर्स के बारे में बात की उनमें कुछ ऐड होने वाले कुछ ऐसे भी रिस्क फैक्टर्स हैं जैसे कि स्मोकिंग, मॉर्बिड ओबेसिटी, डायबिटीज और बाकी सब जो हमने लिस्ट किया है, और भी अनेक कारण जिसके रेफरेंसेस मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं ताकि आप हमेशा खुद एविडेंस बेस्ड मटेरियल को देखें और कर सकें। चलो मान लेते हैं कि आप में वो रिस्क फैक्टर्स हैं, तो क्या आप भागोगे या छुप जाओगे? नहीं। इनफैक्ट अब आपको ये सोचना है कि आप इसे बदलने के लिए क्या करते हो। अगर आप मॉर्बिडली ओबीज हैं तो किसी डॉक्टर से मिलिए, डाइट करना शुरू कीजिए, एक्सरसाइज प्रोग्राम स्टार्ट कीजिए अपना वेट कम करने के लिए और हैप्पी रहने के लिए।
अगर आपके कोई रिलेटिव्स हैं जिन्हें फर्स्ट डिग्री हार्ट डिजीज है, तो मेक श्योर कि आप किसी डॉक्टर से मिलकर ये बात मेंशन करें। अगर वो इससे सकम कर गए हों, मतलब अगर बिलो 50 की एज में अगर वो गुजर गए हों, तो रिस्क और भी हायर है। और इंडिया में ये इंटरेस्टिंग है कि ये बहुत ही पेक्यूलियर टाइप का हार्ट डिजीज है मेल्स के बीच, जो कि एक टाइप का लिपिड व्हीकल है जिसे ट्राइग्लिसराइड रिच हार्ट डिजीज कहते हैं, और ये वेस्टर्न काउंटर पार्ट से 10 साल जल्दी निकल कर आता है। तो अगर हम देखें कि यूएस में 50 से 65 के बीच में हार्ट डिजीज पीक पर होता है, वहीं इंडिया में 40 से 50 के बीच में पीक पर होता है। और ये कई पेपर्स में मेंशन किया गया है कि ये उन्हें कहाँ मिला। और जब ये होता है, एशियन ज्यादातर बिल्ड में स्मॉलर होते हैं, उनकी आर्टरीज भी स्मॉलर होती हैं, इसका नतीजा ब्लॉकेजेस टाइटर होते हैं और ब्लड फ्लो भी वर्स्ट होता है। तो चलिए अब रिस्क फैक्टर से मूव ऑन करके देखते हैं कि हार्ट डिजीज के Symptoms क्या हैं। रफली 85% पेशेंट्स जिन्हें हार्ट डिजीज है उनमें टिपिकल Symptoms होते हैं। और मैं ये क्यों कह रहा हूं, ये आप एक सेकंड में जान जाएंगे। वो Symptoms हो सकते हैं chest pain, chest pressure, shortness of breath, left arm पर रेडिएट होने वाला चेस्ट पेन या बैक पेन, और ये एक्टिविटी के साथ भी एसोसिएटेड हो सकता है, या फिर कभी-कभी रेस्ट के समय भी। इसमें ट्रिकी पार्ट यह है कि 15% पेशेंट्स को या तो कोई Symptoms नहीं होंगे या उनमें अटिपिकल Symptoms होते हैं, जिसका मतलब हार्ट बर्न या डिस्पेप्सिया, जिसे हमेशा कुछ और समझा जाता है। और ये पर्टिकुलरली किसी डायबिटिक्स के साथ होता है, जिनमें कई बार नर्वस सिस्टम्स होती हैं, पर्टिकुलरली नर्व्स, जो नॉर्मली फंक्शन नहीं करती। और उन पेशेंट्स में और औरतों में भी हम कई बार देखते हैं कि डिजीज लेट प्रेजेंट होता है और इसी वजह से मॉर्टेलिटी और कॉम्प्लिकेशंस काफी हायर होते हैं। तो आइडिया यह है कि अगर आप डायबिटिक हैं या औरतों के केस में कहा जाए तो, तो हमने देखा है कि ज्यादातर वो जल्दी नहीं जाते। वो कहते हैं कि वो बस हार्ट बर्न है या मैं बहुत बिजी हूँ, मुझे काफी सारे काम हैं, मैं अभी दिखाने नहीं जाऊंगा। और हार्ट डिजीज और विमेन का आउटकम काफी वर्स होता है क्योंकि वो ऑफन लेट प्रेजेंट होता है और ज्यादातर उनकी आर्टरी स्मॉलर होती हैं। तो अब आप में ये Symptoms हैं या मे बी अटिपिकल Symptoms हैं, और अगर वो रिप्रोड्यूसिबल हैं और वो एक्टिविटीज के साथ आते हैं कि आप क्या करते हो। अगर आप घर पर हो और आपका चेस्ट पेन हो रहा है, अगर आप यूएस में हो तो 911 पर कॉल कीजिए या हॉस्पिटल में इमीडिएटली ड्राइव इन कीजिए। और ये किस लिए इंपॉर्टेंट है? क्योंकि टाइम इज मसल। यूएस में सर्वाइवल और मॉर्टेलिटी को रिस्क को डोर टू बलून टाइम से काउंट करते हैं। इसका मतलब वो टाइम जब आप हॉस्पिटल में गए, मोर इंपॉर्टेंटली वो टाइम जब आप हॉस्पिटल पहुंचे, वहां से आपके कैथ लैब तक पहुंचने का टाइम। किसी भी आइडियल सेटिंग में 30 से 60 मिनट के बीच बेस्ट आउटकम आता है।
अगर आपने हार्ट अटैक के साथ छह घंटे तक वेट किया तो रिस्क बहुत ज्यादा हायर होता है और छह से चौबीस घंटे ये एक हार्ट सर्जन के लिए विचिंग पीरियड होता है ऑपरेट करते समय, क्योंकि ज्यादातर आपको बहुत ही बुरे रेपरफ्यूजन इफेक्ट्स मिलते हैं जो कि हार्ट स्टॉप होने की तरफ लीड करते हैं। दरअसल ये इंडिया में चैलेंज है, क्योंकि सच ये है कि बस हॉस्पिटल में पहुंचना ही ट्रैफिक और बाकी चीजें कई जगह टफ हैं। पर फिर भी इंडिया बस एक इंडिया नहीं है, इसमें थर्टी परसेंट मेट्रो और सेवेंटी परसेंट रूरल है, जहां कई केसेस में रिसोर्सेज कम होते हैं। तो आइडिया यह है कि इसे हमेशा जल्दी रिकॉग्नाइज करें और एक्यूट केयर मोड से Prevention, अर्ली रिकॉग्निशन और अर्ली Treatment की तरफ मूव करें। हार्ट डिजीज का Prevention रिलाई करता है ए, हार्ट डिजीज के रिस्क फैक्टर्स को रिकॉग्नाइज करके उन्हें बदलने में, बी, एक बेटर लाइफस्टाइल पर जिन पर फोकस करना और अपने सारे पैरामीटर्स को इंप्रूव करना हेल्दी लिविंग के लिए। यह हमेशा इजी नहीं होता। आप हमेशा काम का स्ट्रेस चेंज कर सकते हो, आप हमेशा अपना डाइट चेंज कर सकते हो, अपने एक्सरसाइज को इंप्रूव कर सकते हो। पर्टिकुलरली पेंडेमिक के पिछले दो सालों में लेट्स फेस इट, हम सभी घर के बाहर नहीं निकल पाए और हमें जो करना जरूरी था वो नहीं कर पाए। मैं ऑलरेडी बेटर फील कर रहा हूँ और मैंने भी कुछ समय के लिए पेंडेमिक पाउंड्स चढ़ा लिए थे, पर अब वो सारे घट गए हैं। आपको इसे ओवरकम करना होगा, आपको अपने सामने कोई गोल सेट करना होगा, जाकर डॉक्टर से मिलिए और इन सब चीजों को ट्रैक कीजिए। इसके बाद वाले वीडियो में हम इसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स के बारे में बात करेंगे, जिसमें वेट लॉस और एक्सरसाइज के बारे में सब होगा। तो आप इसके साथ हेल्प मिलने के लिए उन्हें रेफर कर सकते हैं। हार्ट डिजीज हमेशा Prevention पर निर्भर करता है। इसमें सही तरह से खाना, अपने वेट की तरफ ध्यान देना, एक्सरसाइज करना। अगर आपको हाई कोलेस्ट्रॉल और आप में रिस्क फैक्टर्स हैं या अगर आपके साथ कभी इवेंट हुआ है जो प्राइमरी Prevention है। चलो पहले एक सेकंड के लिए कोलेस्ट्रॉल पर बात करते हैं। इसकी ओरिजिनल स्टडीज जो फ्रामिंघम मैसाचुसेट्स में की गई थी, वो सजेस्ट करती हैं कि जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल एलिवेटेड होता है उनको हार्ट अटैक होने का रिस्क हायर होता है। पर अभी रिसेंटली कुछ क्रेस्टोर स्टडीज हुई हैं एक पर्टिकुलर ड्रग पर जो कोलेस्ट्रॉल को रिड्यूस करता है और 12 साल के बाद भी वो मोस्ट पेशेंट्स के बीच मॉर्टेलिटी में कोई सिग्निफिकेंट डिक्रीज नहीं दिखा पाए। इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी थे उन पेशेंट्स में जिनमें सेकेंडरी प्रिवेंशंस थे, जिसका मतलब उनके साथ ऑलरेडी इवेंट हो चुका था, या वो पेशेंट्स जो एक्सेप्शनली हाई रिस्क पर थे, जैसे फैमिली हिस्ट्री या बाकी फैक्टर्स जो तुम्हें इसे यूज करने के लिए पुश करेंगे। पर एज अ रूल हम अब कोलेस्ट्रॉल पर उतना ज्यादा अटेंशन नहीं दे रहे हैं as a primary prevention technique, जबकि पहले हम सब कोलेस्ट्रॉल और एलडीएल को काफी नीचे लाने के लिए पुश करते थे। और ऐसा क्यों है? क्योंकि रिस्क को आउटवे नहीं करते। प्राइमरी Prevention में लो रिस्क वाले पेशेंट्स को मिलने वाले बेनिफिट्स के लिए, वो पेशेंट जो हाई रिस्क पर होते हैं या सेकेंडरी Prevention में, उनके लिए दिस मेक्स सेंस। चलो अब Prevention से मूव ऑन करके इस पर चलते हैं कि अगर आप में ये Symptoms हों तो आप क्या करोगे।
पहली और सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आप हेल्प के लिए कॉल करें। बस बैठे मत रहिए और इसे आपको कंज्यूम करते हुए देखते मत रहिए, क्योंकि टाइम इज मसल, जैसा कि हम हमेशा से कहते हैं। जितनी जल्दी आप वहाँ जाओगे, जितनी जल्दी आप असेस, इवैल्यूएट और ट्रीट हो जाएँगे, तो आप ज्यादा बेहतर रहेंगे। मीनवाइल आप क्या कर सकते हो? ऐसी कई सारी स्टडीज हैं जो सजेस्ट करती हैं कि सिर्फ बेबी एस्पिरिन, जो कि 81 मिलीग्राम्स का होता है, वो बेनिफिशियल है। ये प्लेटलेट कोएगुलेशन या क्लॉटिंग को ब्लॉक करता है और ये आपके हार्ट के लिए हेल्प कर सकता है। हॉस्पिटल सेटिंग में मैं लोगों को सप्लीमेंटल ऑक्सीजन दूँगा, मैं उन्हें नाइट्रोग्लिसरीन दूँगा जब हम ईकेजी ले रहे हों या बाकी चीजें कर रहे हों, वो भी कैथ लैब में जाने के दौरान। कई केसेस में हम ब्लड थिनर्स का भी यूज करते हैं, जिसे आईवी के थ्रू दिया जाता है। ये हम घर पर नहीं कर सकते, राइट? आपके पास हॉस्पिटल पहुँचने की होप होती है। अब जबकि आप हॉस्पिटल में एडमिट हो गए हो, आप टिपिकली ईआर के थ्रू जाते हैं। वो आपका ईकेजी निकालेंगे और वो उन स्पेसिफिक चेंजेस को देखेंगे जो ये इंडिकेट करेंगे कि आपके हार्ट मसल के कुछ पार्ट्स में ब्लड फ्लो की प्रॉब्लम है। और वो आखिर में क्या करेंगे कि आपको टेम्पराइज करेंगे कि आपको टेम्पराइज करेंगे जब तक कि उन्हें कैथ लैब ऑपरेटिंग नहीं मिल जाती। अगर बाय चांस आपके ईकेजी कुछ दिखा नहीं रहे पर आपको Symptoms है, तो वो ऑफन ये कराते हैं कि वो Cardiac एंजाइम्स ड्रॉ कराते हैं। ये Cardiac एंजाइम्स क्या होते हैं? जब सेल्स मर जाते हैं तो वो बेसिकली नीचे गिर जाते हैं और ये Cardiac एंजाइम्स जो कि बाय प्रोडक्ट है मसल ब्रेकडाउन के, वो ब्लड स्ट्रीम में जाएँगे और इन्हें मेजर किया जा सकता है। सबसे कॉमन जो होते हैं वो ट्रोपोनिन्स या मायोकार्डियल एंजाइम्स होते हैं और ये चीजें एसेंशियल हैं। और अगर आपके ट्रोपोनिन्स को अलग इंटरवल्स में मेजर किया जाए या वो पॉजिटिव हो तो वो ये इंडिकेट करता है कि आपके साथ Cardiac इंसिडेंट हो चुका है या आपको पोटेंशियली किसी को कैथ लैब तक ले जाने के लिए पुश करेगा। पर इसके लिए काफी क्राइटेरिया है। वो हॉस्पिटल में ईकेजी लेने के बाद शायद जो दूसरी चीज करेंगे वो कि अगर वो श्योर नहीं हो, वो इकोकार्डियोग्राम करेंगे, ये देखने के लिए कि आपके हार्ट मसल का एक पार्ट बाकी पार्ट से डिफरेंटली तो मूव नहीं कर रहा है। और क्या होगा अगर वहाँ कोई ऐसा एरिया हो जहाँ खून की कमी है, मतलब वहाँ पर ब्लॉकेज है, तो मसल का वो पार्ट या तो हाइपोकाइनेटिक हो जाएगा या अकाइनेटिक बन जाएगा। हाइपोकाइनेटिक का मतलब है लेस मूविंग और अकाइनेटिक का मतलब है जो बिल्कुल भी मूव नहीं कर रहा। ये इस पर डिपेंड करता है कि आप कब उस तक पहुँचते हो। आप इसे रिवर्स कर सकते हो। अगर आप पहले छह घंटे के बीच हैं तो वहाँ पर अच्छा चांस है कि आप उसे वापस ले सकते हो, और अगर ये पहले तीस मिनट के बीच हो तो उस पेशेंट के कंप्लीटली वापस आने के चांसेस होते हैं। इसके बाद भी कभी-कभी हार्ट स्टंट होता है और उसे बेटर होने में कई घंटे या दिन लग सकते हैं। तो एक बार आप इसे फेस करते हैं तो क्या ऑप्शंस हैं? यहाँ एक्चुअली तीन ऑप्शंस हैं। फर्स्ट है कि अगर आप किसी रिमोट एरियाज में हो और आपको मैसिव हार्ट अटैक आ रहा हो तो एक चीज जो वो कर सकते हैं, और अगर वो ये प्रूव कर रहे हैं कि वो आपके लिए कर सकते हैं टीएनके के साथ, जो ऐसी चीज है जो क्लॉट्स को ब्रेक डाउन करती है। ये बेसिकली वो चीज है जो क्लॉट को ब्रेक करने के लिए एक्ट करती है। अगर उनके पास कैथ लैब नहीं है तो एक आइडियल सेटिंग में एक cardiologist आपको देखेगा। वो आपको कैथ लैब में लेकर जाएँगे और वो एक्सेस करेंगे आपके ग्रोइन के ट्रफ, फीमरल आर्टरी से या फिर आपकी रेडियल आर्टरी के ट्रफ। वो ऊपर कैथेटर लगाएँगे और अंदर थोड़ा डाई स्क्वर्ट करेंगे। उसके लिए वहाँ क्या ब्लॉकेजेस हैं, और फिर वो नीचे एक वायर पास करेंगे और उस ब्लॉकेज के आगे जाएँगे। और ऐसी सिचुएशंस होती हैं जहाँ आप ये नहीं कर सकते, और एक बाईपास सर्जरी के लिए जो एब्सोल्यूट इंडिकेशंस होंगे वो होंगे सिवियर थ्री वेसल डिजीज, जिसका मतलब आपके हार्ट पर जो तीन मेन आर्टरीज हैं वो ब्लॉक्ड हैं और आपके हार्ट मसल में खून की कमी हो रही है। सेकंड होगा लेफ्ट मेन, जिसका मतलब आपके हार्ट के लेफ्ट साइड में जो दो आर्टरीज हैं, एक जो फ्रंट में नीचे जाती है और एक जो साइड में नीचे जाती है। एलएडी और सर्कमफ्लेक्स एक ही रूट से आते हैं, जिसे left main of the aorta कहते हैं, और अगर वो हाई ग्रेड ब्लॉक्ड है तो उसके अक्रॉस स्टंट डालना काफी रिस्की है, तो ये भी एक और इंडिकेशन होगा। थर्ड होगा मल्टीवेसल डिजीज, जिसका मतलब है उन सारी आर्टरीज में ब्लॉकेजेस होंगे जो डायबिटिक्स में बाईपास होती हैं। और इन तीनों केसेस में उन्होंने दिखाया है कि किस पर ऑपरेट कराने में बेनिफिट्स हैं। अब वो आपको कैथेटराइज करते हैं, वो कि स्टंट डाल देते हैं। आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो? यूजुअली स्टंट से होने वाली रिकवरी फेयरली क्विक होती है। इसमें कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं, जैसे कि आपके ग्रोइन से ब्लीडिंग होना, आपको स्यूडो एन्यूरिज्म या वहां एक छोटा कलेक्शन हो सकता है, या फिर आपको बाकी एरिया से भी ब्लीडिंग हो सकती है, जैसा कि उन्होंने आप पर जो ब्लड थिनर्स लगाए हैं वहां से, और वो आपको एंटी प्लेटलेट एजेंट्स पर भी रखते हैं कई महीनों के लिए, और आपको उन्हें टॉलरेट करना होगा। कुछ साइड इफेक्ट्स होंगे, मे बी आपके गट से ब्लीडिंग होगी, आपके स्टमक से ब्लीडिंग होगी, अल्सर से या ऐसी ही किसी चीज से, या फिर कुछ ऐसे एरिया से जो इससे पहले इशू नहीं थे, पर जब उन्होंने तुम्हें एंटीप्लेटलेट पर डाला उसके बाद रिवील हुए। चलो मान लीजिए कि वो स्टंट नहीं लगा सकते, बाकी ऑप्शंस क्या हैं? ये इस पे डिपेंड करता है कि आप कितने बीमार हो और वो कितनी अच्छी तरह से आपको स्टेबलाइज कर सकते हैं ब्लड ब्लड थिनर्स के साथ, ऑक्सीजन और नाइट्रोग्लिसरीन के साथ। वो ये डिक्टेट कर सकते हैं कि आपको इमरजेंसी हार्ट सर्जरी में जाना होगा, या फिर वो आपको थोड़ा सा स्टेबलाइज होने दे सकते हैं और फिर आपको ले जाएंगे। पर जनरली अगर उन्होंने ब्लॉक ओपन कर लिया या आपके लिए थोड़ा टाइम बढ़ा लिया और अब आप अपने सेमी चेंजेस नहीं दिखा रहे हो, पर आपको सेवरल हार्ट डिजीज है, तो रिकमेंडेशन ये होगी कि ईदर इसे इलेक्टिवली कीजिए, मतलब एक स्मॉल टाइम इंटरवल के बाद, या फिर इमरजेंटली कीजिए, मतलब मुझे अभी एडमिट होना पड़ेगा। और जब वो आपको ऑपरेटिंग रूम में ले जाते हैं, वो क्या करेंगे? जनरल एनेस्थीसिया के अंदर वो आपकी चेस्ट के अंदर से आर्टरी लेंगे और आपके पैरों से वेन्स लेंगे और आपकी चेस्ट को ओपन अप करेंगे और आपके हार्ट पर आर्टरीज को सो करेंगे, या फिर वेन को आपके हार्ट कोरोनरीज पर सो करेंगे और फिर और वेन्स के केस के अंदर होने वाले एरोटा से अटैच करेंगे या फिर उस आर्टरी से अटैच करेंगे जो आपकी चेस्ट के अंदर से आती है। उसका ऑलरेडी ब्लड सप्लाई होता है। इसके साथ एक लॉन्ग टर्म सर्वाइवल एक्सेप्शनली अच्छा होता है उन पेशेंट्स में जो उसे वारंट करते हैं। याद रखिए, मैंने आपको ये करने के लिए क्राइटेरिया दिया है। तो अब आपकी हार्ट सर्जरी हो गई है, आप क्या एक्सपेक्ट करोगे? जनरली आप तीन से सात दिनों के लिए हॉस्पिटल में होते हो। उसके बाद इसे पूरी तरह से ठीक होने में तीन महीने लग जाएंगे, पर ये रिकवरी मोस्ट केसेस में फुल होगी, पर इसमें रिस्क है और वो आपके डॉक्टर आपको एक्सप्लेन करेंगे। पर हार्ट सर्जरी से मिलने वाले लॉन्ग टर्म बेनिफिट क्लियर हैं। वो आर्टरी जो हमने लगाई है टेन इयर्स में 90 ऑफ द टाइम्स ओपन होगी और वेन्स 70% तक हाई हो सकती है। वो काफी प्रूवन प्रोसीजर है उन पेशेंट्स के लिए जिन्हें इसकी जरूरत है।
इसके साथ ये होप होगी और ये टेक होम होगा कि अगर हम जल्दी रिकॉग्नाइज करें तो हम प्रिवेंट कर सकते हैं, उसे ट्रीट करा सकते हैं और इससे दूर मूव हो सकते हैं एक्यूट केयर से। हम इस पजल को सॉल्व कर सकते हैं। वर्ल्ड वाइड और इंडिया में इसके लिए उतना ज्यादा रिसोर्सेज नहीं है और हार्ट डिजीज प्रीडोमिनेंटली एक ऐसा किलर है क्योंकि लोग उसके लिए लेट जाते हैं और अगर वो समझते हैं कि रिस्क फैक्टर्स क्या हैं, इसके Symptoms क्या हैं, इसके लिए Treatment क्या है और उन्हें कब हॉस्पिटल जाना चाहिए, राइट? तो फिर ये होप होगी कि हम उन्हें डिजीज होने की प्रोसेस में जल्दी ट्रीट कर पाएँगे और ये करते हुए हम पोटेंशियली उनकी लाइफ्स बचा पाएँगे और उनके लव्ड वंस की भी लाइफ बचा पाएँगे। जैसे हमेशा से ही मैं एविडेंस बेस्ड Links देता हूँ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और आप मेरी वेबसाइट पर भी जा सकते हैं Dr Nene डॉट कॉम, जिस पर कई सारी डिटेल्स हैं जिनमें आप और भी डीपर जा सकते हो। आपके लिए मैं यहाँ हूँ और मेरे लिए आप, और एक साथ मिलकर हम बेटर वर्ल्ड बिल्ड करेंगे। पर आइडिया यह है कि इस डायलॉग को अभी स्टार्ट करें। नीचे कमेंट्स लिखिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक एंड शेयर, और हमेशा हमेशा अपनी हेल्थ के बारे में सोचिए, क्योंकि ये ऐसी चीज है जो क्विकली छूट सकती है और ऐसी चीज है कि अगर इस पर आप कुछ टाइम स्पेंड करें तो ये अमेजिंग बन सकती है। Here's for your health and cheers to your happiness. Thanks for joining us.